हे गाइस, देखो कल के डेट में नौ बज के पंद्रह मिनट में market में सर कुछ बड़ी हलचल आपको देखने को मिल सकती है सर, और कुछ कुछ सर स्पेसिफिक स्टॉक्स में, स्पेसिफिक सेक्टर में आप लोगों को बड़ी हलचल आपको देखने को मिल सकती है। क्यों? तो आप ये देख सकते हो सर, आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो सात बज के पंद्रह मिनट पे सर, सात बज के पंद्रह मिनट पे ये सारी चीज़ें स्टार्ट हो जाएगी ओथ लेने के लिए। और माना जा रहा है कि भाई 63 जो संसद मंत्री बन सकते हैं और इसके अंदर सर बहुत बड़े बड़े अनाउंसमेंट आपको देखने को मिल सकते हैं, जो कि लगभग जो है कल के डेट में स्टॉक्स market में एक अलग ही टाइप की रैली ला सकती है सर। अब ये देखो सात बज के पंद्रह मिनट में ये सारे ओथ आपको देखने को मिलना स्टार्ट हो जाएंगे वन बाई वन करके, और उसके बाद जो रहेगा जैसे जैसे सर पीएम के तरफ से पॉइंट आते जाएंगे कि लगभग हम artificial intelligence, semiconductor, manufacturing के ऊपर ध्यान देंगे, मैन्युफैक्चरिंग हब हो जाएगा, फिर उस, उसके बाद फूड प्रोसेसिंग के ऊपर ध्यान देंगे, उसके बाद अगर आप देखोगे तो लगभग जो है कि बहुत सारी चीज़ों के ऊपर, रोज़गार के ऊपर ये लोग ध्यान दे रहे हैं। बहुत सारे लोग आए हैं सर, बहुत का मतलब बहुत बड़ी भीड़ आई है। और इसमें जो भी चीज़ बोला जाएगा मैं आपको बोलूँगा पॉइंट टू बी नोटेड करके एकदम नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अगले पाँच से दस साल सर यही सारे स्टॉक्स भागने वाले रहेंगे। बहुत सारे कांग्रेस पार्टी भी अटेंड कर रही है, अच्छी बात है, अटेंड करना चाहिए चाहे कोई भी पीएम बने, लेकिन हमारा काम है, धर्म है कि देखना कि भाई वो इंसान क्या बोल रहा है देश के बारे में, क्या कर सकता है देश के बारे में जो हमसे बेटर हो, क्या डिसीजन लिया जा रहा है, ये सारी चीज़ें सर मैं आपको बोलूँगा जानने का एक आम आदमी का भी हक होता है। और सर कुछ लोगों ने जो है पूरा सपोर्ट किया है, जैसे नीतीश जी हैं, चंद्रबाबू नायडू जी हैं, इन दोनों ने सर काफ़ी अच्छे जो है सीट ला कर दिए हैं, एक ने ट्वेल्व, एक ने सिक्सटीन, और इसके वजह से सर मतलब बहुमत की ओर जो है सर चल पड़े हैं। अगर मान लेते हैं ये दोनों पार्टी नहीं आती तो market में थोड़ी बहुत कमजोरी देखने को मिल सकती थी, लेकिन सर नीतीश जी ने ट्वेल्व सीट दिए हैं और चंद्रबाबू नायडू जी ने सिक्सटीन सीट दिए हैं सर। और भी कुछ लोग हैं जो लगभग कुछ लोगों ने अपने अपने सीट दिए हैं, ये अलायंस बनाकर market में दोबारा जो है ये लोग मेजोरिटी के तरफ भी आना स्टार्ट कर रहे हैं सर। और ये जो रहेंगे अगले पाँच साल ऐसे काम करने की कोशिश करेंगे जो लगभग जो है फिर से बीजेपी वापस आने की कोशिश करेगी। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, ये इस वजह से क्योंकि सर इस बार का कंपटीशन बहुत तगड़ा था सर, दोनों पार्टी की तरफ से सर कंपटीशन बहुत तगड़ा था, था कि नहीं था सर? बहुत तगड़ा था। अब कहने का मतलब है कि सर जो भी सरकार बनी है वो पाँच सालों तक अगर अच्छे से काम नहीं करती है तो सर फिर अगले साल वो, वो वापस आ पाएगी क्या? नहीं, क्योंकि इस साल ही उनको आना बहुत डिफ़िकल्ट था सर, बहुत डिफ़िकल्ट था। तो अगले साल बीजेपी बिल्कुल नहीं आएगी अगर पाँच साल तक बीजेपी ने अच्छे से काम नहीं किए हैं तो। अगर इनका काम अच्छा रहा डेवलपमेंट में, रोज़गार में, बहुत सारे ऐसे यूथ हैं सर जिनको लगभग जो है मतलब, आ, मतलब उनको जो है मतलब सच में देश के तरफ से सर थोड़ा बहुत ये चाहिए, मदद चाहिए कि भाई उनको भी कहीं ना कहीं कहीं अच्छे तरीके से रोज़गार दिया जाए, कंपनियों को लाया जाए हमारे इंडिया के अंदर। और जब सर कंपनियां हमारी इंडिया के अंदर आएंगे तो स्टॉक्स market में सर उनका जो है मतलब काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट आपको देखने को मिल जाएगा डेवलपमेंट के मामले में भी, कंस्ट्रक्शन के मामले में। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कंस्ट्रक्शन होता है तो उनको रोज़गार देखने को मिलता है, तो वहाँ पर भी बेनिफिट देखने को मिलने वाला है। तो मुझे पर्सनली लगता है कि सर टेक्नोलॉजी वाले कंपनियों को फ़ायदा होता हुआ नज़र आ सकता है, क्योंकि मोदी जी ने साफ साफ बोल रखा है, मैंने पिछले वीडियो में भी मैंने आप लोगों को जानकारी दे रखा है कि मोदी जी ने सर लगभग जो है एआई के, एआई के ऊपर ध्यान दे रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर। और सर करप्शन के ऊपर सर मतलब मोदी जी ने बयान में कहा था कि हम करप्शन को और ज़्यादा जो है लगाम लगाना चाहते हैं। अब इसके लिए सर मतलब, मतलब कैश को हटाना पड़ेगा और सर लगभग डिजिटली लोगों को बनाना पड़ेगा सर, इसके ऊपर भी काम किया जाएगा। तो बहुत सारे ऐसे कंपनियां हैं जो पेमेंट बैंक की तरह एक्ट करती है, उनको बेनिफिट देखने को मिलेगा, आईटी सेक्टर को बेनिफिट देखने को मिल जाएगा सर यहाँ पर, और टेक्नोलॉजी वाले कंपनियों को देखने को मिलेगा बेनिफिट, चाहे किसी भी फील्ड में। लेकिन सर मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर तो मैं आपको बोल रहा हूँ, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में तो सर एक अलग ही टाइप की आपको तेज़ी देखने को मिलने वाली है सर मैन्युफैक्चरिंग में। क्यों? क्योंकि सर कहने का मतलब है सरकार को अगर रोजगार देना है तो सर मैन्युफैक्चरिंग में ही ध्यान देना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाएगा तभी तो सर मैन पावर का रिक्वायरमेंट वहाँ पर चाहिए होगा। ह्यूमन कैपिटल की तो रिक्वायरमेंट चाहिए ही होगी सर, लेकिन मैन पावर को भी तो रिक्वायरमेंट चाहिए होगा ना। इस वजह से मुझे लगता है कि लगभग सर मैन्युफैक्चरिंग, अब जैसे लोग बोलेंगे मैन्युफैक्चरिंग मतलब क्या, क्या कहने का मतलब है सर जैसे हेवल्स प्रोडक्ट बनाती है, बहुत सारे स्विच गियर वगैरह बनाती है कंपनी, वायर बनाती है, केबल बनाती है, बहुत सारी चीज़ें बनाती है सर, तो उस कंपनी को बेनिफिट देखने को मिलेगा। दूसरा सर डिक्सन, डिक्सन टेक्नोलॉजी भी सर एक बहुत बड़े लेवल में सर मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रही है, उनको भी काफ़ी बड़ा बेनिफिट देखने को मिलेगा। बहुत सारे ऐसे देखोगे तो लगभग जो है स्टील से रिलेटेड प्रोडक्ट बनाते हैं सर कंपनियां, उनको भी बेनिफिट देखने को मिलेगा सर। मैन्युफैक्चरिंग के रिलेटेड में कोई भी ऐसा काम जो सर प्रोडक्शन हो रहा हो भारत के अंदर, बस। और सर टेक्सटाइल सेक्टर पे, टेक्सटाइल सेक्टर पे पक्का मैं आपको बोल रहा हूँ ध्यान दीजिएगा। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि सर टेक्सटाइल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो आप डायरेक्ट बोलो इनडायरेक्ट बोलो बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करके देता है सर भारत के अंदर, बहुत ज़्यादा। यहाँ पर आपको कुछ कुछ आंकड़े भी बताए जा रहे हैं, आप चाहो तो चेक कर सकते हैं, देख लीजिए। बोला जा रहा है it provide employment to an, यहाँ देख सकते हो estimate 45 million people directly and to another, बताया जा रहा है 60 million indirectly through allied activity sir. Not only यहाँ देख सकते हो is the textile sector higher labour incentive देखने को मिला, और भी लगभग जो देखने को मिल रहा है जैसे कि ऑल्सो एम्प्लॉय अनस्किलफुल, मतलब जो जिनके पास स्किल नहीं रहते हैं, सेमी स्किल्ड लेवल होते हैं, उन सबको यहाँ पर सर रोज़गार देखने को मिलता है, सबको रोज़गार मिलता है सर। तो टेक्सटाइल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिससे लगभग सर काफ़ी ज़्यादा रोज़गार मिलता है। और इस बार सर बहुत सारे लोगों ने ये भी बोला कि एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाना चाहिए, बढ़ाना चाहिए सर। तो इसीलिए मुझे लगता है कि इस जगह पे बहुत ध्यान देना होगा। बोला जा रहा है कि सर 4.5 करोड़ लोगों को सर यहाँ पर रोज़गार मिलता है। अगर मान लेते हैं कि सर इनकी कैपेसिटी को डबल कर दिया जाए, लेट से मान लेते हैं कैपेसिटी को डबल कर दिया जाए, तो सर कितना हो जाएगा फिर? सोच सकते हो कितना हो जाएगा? बहुत ज़्यादा हो जाएगा सर। मतलब 4.5 करोड़ तो यहाँ पर मिल ही रहा है लोगों को रोज़गार, और अगर 4 करोड़ लोगों को मिल गया तो सर बहुत का मतलब बहुत अच्छी बात हो जाएगी। वो भी सर केवल एक सेक्टर से, केवल एक सेक्टर सोच लीजिए। हम्म, अब बात समझ में आ रही है मैं क्या बोला हूँ? तो इस मुद्दे पे भी सर ध्यान दे सकते हैं सर। रेलवे सेक्टर वाले स्टॉक्स के ऊपर ध्यान रखेगा सर, ठीक है, क्योंकि पीयूष गोयल को तो सर अपना सीट वापस मिलने ही वाला है, पीयूष गोयल को। अब उसके साथ होगा क्या कि सर उसके साथ ये लोग सर रेलवे के अंदर अब लोग देखेंगे कि सर वंदे भारत तो आ चुका, आप क्या करेंगे सर? वंदे भारत तो एक बहाना है, बुलेट ट्रेन तो लाना है सर, वंदे भारत तो एक बहाना है सर, बुलेट ट्रेन को ला कर दिखाना है इंडिया में कि भाई इंडिया इतना डेवलप बन चुका है, इतना डेवलप कि इंडिया के सामने अब कोई टिक नहीं सकता, कोई टिक नहीं सकता सर यहाँ पर। तो बुलेट ट्रेन का भी सर बहुत ज़्यादा जो है काम बहुत तेज़ी से होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं आपको बोलूँगा कि रेलवे से रिलेटेड स्टॉक्स के ऊपर भी आप ध्यान रख सकते हैं सर। और जिस तरीके से उसके बाद मोदी जी का मानना ये भी है कि sir third largest economic in the world India बनकर दिखाएगा सर। अब होगा क्या कि सर मोदी जी का मानना है कि लगभग जो है बहुत बड़े लेवल पे इंडिया डेवलप करने वाला है यहाँ पर। ये सारी चीज़ें तो सर आप देखोगे हर जगह देखने को मिल जाती है। तो इसमें क्या होगा कि सर जैसे एसी मैन्युफैक्चरिंग हो जाते हैं सर, उन कंपनियों को बेनिफिट होगा। राइस एक्सपोर्ट करने में सर उनको बेनिफिट होगा। एग्रीकल्चर में सर हाइड्रोजन के ऊपर उनको बेनिफिट देखने को मिल जाएगा सर, सॉरी एथेनॉल के ऊपर उनको बेनिफिट देखने को मिल जाएगा। और उसके साथ साथ सर, सर चीनी एक्सपोर्ट में भी ध्यान दिया जाएगा, शुगर एक्सपोर्ट में भी ध्यान दिया जाएगा। तो सर यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर मान लेते हैं कि हम अपनी अर्थव्यवस्था को और आगे लेके जाना चाहते हैं तो ये सारी चीज़ों पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। अगर सेल्फ डिपेंडेंट बनना चाहते हैं तो पावर, सोलर से रिलेटेड या क्या बोलते हैं विंड टर्बाइन से रिलेटेड, ये सारी चीज़ों पर ध्यान देना होगा सर। तो मुझे लगता है कि इस पर भी हो सकता है कि मोदी जी की तरफ से कोई अच्छी खबर आ सकती है और आने वाले पाँच दस सालों में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है सर। और ये लोग बोलेंगे भाई ये कहाँ से ये सारी चीज़ें बोल रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा। ये जो भी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ सर, पिछले एक महीने में मोदी जी ने ये सारी चीज़ें बोल रखा है, और अगर आप लोगों ने नहीं सुन रखा है तो आप मुझे बोलिएगा, फिर मैं आपको अगले वीडियो में प्रूफ के साथ दिखा दूंगा। और आज सर जो भी बातचीत की जाएगी सात बज के पंद्रह मिनट में सर, वो जो भी होगा वो इंडिया के लिए पॉजिटिव होगा, जो भी होगा बड़े बड़े अनाउंसमेंट होंगे सर, जो भी होंगे अच्छे अच्छे खबर होंगे। तो कल के डेट में सर जब market ओपन होगा मंडे को तो नाइन फिफ्टीन को, तो हो सकता है सर market में एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकता है या गैप अप ओपनिंग भी देखने को मिल सकता है। इसको हम मे बी में लेके चलेंगे सर। और अगर आप स्टॉक market में नए हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका demat account बिल्कुल फ्री में ओपन होगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना demat account ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।